स्वागत है आप सभी का Eklavya स्नातक पर। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे BA political science hons का Sermester 6 है, उसका सब्जेक्ट है public policy in India. इसके कुछ जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं हम लोग उसको डिस्कस करेंगे। और मैंने ये कोशिश करी है कि आपके जितने भी मैक्सिमम से मैक्सिमम क्वेश्चन इस वीडियो से बनेंगे, ठीक है। और इसके one shot video है। और मेरा नाम है हिमांशु सिंह। आपको इस वीडियो के जो पीडीएफ है वो टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, तो आप Eklavya स्नातक वन सर्च कर करके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर इसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो है लोकनीति को परिभाषित कीजिए, इसकी भूमिका और महत्व की विवेचना कीजिए, ठीक है। तो सबसे पहले हम एक बेसिक चीज़ जानते हैं कि लोकनीति होती क्या है। तो जो लोकनीति होती है वो सामाजिक मुद्दों को संबोधित करने के लिए, समाज में जो विशेष लक्ष्य होते हैं उनको प्राप्त करने के लिए, जो भी सरकार द्वारा दिशा निर्देश दिए जाते हैं, सरकार जिन सिद्धांतों का पालन करती है, जो कार्य करती है और जिन कानूनों को दायरों में कार्य करती है, उनका जो एक पूरा समूह होता है, पूरा सेट होता है, उसको लोकनीति कहा जाता है, ठीक है। अब लोकनीति के अंदर हमें स्वास्थ्य, शिक्षा, आर्थिक विकास, पर्यावरण संरक्षण और जो सामाजिक कल्याण है, राष्ट्रीय सुरक्षा जैसे कुछ मुद्दे हैं वो इसमें हमें शामिल करने पड़ते हैं, शामिल होते हैं, तभी जाकर हम एक नीति को लोकनीति बना सकते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं जो लोकनीति होती है को सार्वजनिक नीति भी कहा जाता है, इसकी क्या-क्या भूमिका होती है और क्या इसका महत्व होता है, क्या इसका इंपॉर्टेंस होता है। तो सबसे पहले समाज में जितनी भी समस्याएं होती हैं उनका समाधान करने में ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होती है। अभी इन पॉइंट्स को हम आगे बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। तो समाज में जो भी समस्याएं होती हैं उनका समाधान करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होती है। समाज में जितने संसाधन होते हैं उनको आवंटित करने का काम करती है, उनको समाज के सभी वर्गों में, सभी लोगों में एक न्यायपूर्ण तरीके से वितरित करने का काम लोकनीति के माध्यम से किया जाता है। उसके बाद जो भी शासन होता है, जितने भी नियम कायदे कानून सरकार द्वारा लाए जाते हैं उनको अच्छी तरीके से संचालित करने का काम लोकनीति के माध्यम से किया जाता है। फिर हम बात करते हैं सामाजिक न्याय और समानता के बारे में। लोकनीति काफ़ी ज़्यादा बात करती है। जितने भी हितधारक होते हैं, हितधारक से तात्पर्य एक ऐसे समूह से होता है जो उस लोकनीति से प्रभावित होता है प्रत्यक्ष रूप से, ठीक है। तो जो जनता होती है वो हितधारक होती है और इसके कुछ समूह होते हैं, तो उनसे जुड़ाव लोकनीति के माध्यम से हो पाता है। जो भी नीति होती है उसका किस तरह से कार्यान्वयन होता है और मूल्यांकन के क्या-क्या फायदे होते हैं वो हम इसमें अभी आगे पढ़ेंगे। और आज के टाइम पे हम देखते हैं जो पूरा विश्व है वो आपस में एक दूसरे पर निर्भर होता जा रहा है, ठीक है, एक दूसरे पर निर्भरता दिखा रहा है, ठीक है। तो इसी के तहत क्या-क्या जो पॉलिसीज होती हैं, किस तरह से बनाई जाती हैं, किन मुद्दों पर वो अपना प्रभाव छोड़ती है, हम उन चीज़ों को देखेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं समस्या समाधान के बारे में। अब हमें पता है जो समाज में कुछ समस्याएं होती हैं जिनको हम सामाजिक समस्या के नाम से जानते हैं, ठीक है। सामाजिक समस्याओं और जो चुनौतियां होती हैं उनकी पहचान करके, उनका विश्लेषण करके, उसको अच्छी तरह से एनालाइज करके किस तरह की समस्या है, इसको किस तरह से समा-, इसका समाधान किया जा सकता है, ठीक है, उनका समाधान के रूप में कार्य करने का काम करती है लोकनीति, ठीक है। पहला पॉइंट हो गया समस्याओं का, समस्याओं की पहचान करने का, जितनी भी चुनौतियां होती हैं उनकी पहचान करना। दूसरा होता है उसका विश्लेषण करना, और उसके बाद में जो भी विश्लेषण, जो निष्कर्ष निकल के आता है उसका क्या-क्या समाधान हो सकता है, उनका स-, उन, उनका समाधान करना, ये आता है लोकनीति के अंदर। ये लोकनीति का कार्य होता है, ठीक है। जैसे गरीबी से मुकाबला करने का काम लोकनीति के माध्यम से किया जाता है। समाज में जितने भी गरीब वर्ग होता है उनको उससे छुटकारा दिलाना, उनकी जो बेसिक, जो बुनियादी आवश्यकताएं होती है उनको पूरा करना, ठीक है। उसके बाद जो क्राइम रेट होता है हमारी सोसाइटी में, अपराध दर, उसको कम किया जाए, और जो जलवायु परिवर्तन या फिर जितने भी पर्यावरण से संबंधित मुद्दे होते हैं उनको कम किया जाए। फिर उसके बाद हम बात करते हैं संसाधन आवंटन के बारे में, यानी कि हमारे समाज में, हमारी सोसाइटी में अलग-अलग तरह के रिसोर्सेज होते हैं, उनको किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट किया जाए। तो जो लोकनीति होती है वो ये निर्धारित करती है कि जितने भी हमारे समाज में वित्तीय, मानवीय और जो प्राकृतिक संसाधन होते हैं उनको ज़रूरतों और प्राथमिकता के आधार पर उनके बीच में आवंटित और उनको वितरित किया जाए, ठीक है। यानी कि जितने भी हमारे पास वित्तीय, मानव और जो प्राकृतिक संसाधन होते हैं उनको किस तरह से जो हमारी ज़रूरतें हैं, हमारी किस किस चीज़ को प्राथमिकता होनी चाहिए, उनके आधार पर उनको बांटा जाए समाज के अंदर। जिसमें सरकार किस चीज़ का माध्यम, किस चीज़ की सहायता लेती है, सबसे पहले वो बजट और व्यय के माध्यम से संसाधनों का आवंटन करती है। सरकारें जो होती हैं वो सार्वजनिक नीति के जो उद्देश्य होते हैं उनके अनुसार कार्यक्रमों के द्वारा संसाधनों का आवंटन करती है, ठीक है। बजट हो गया, इसमें सरकार क्या-क्या बजट लेके आती है, किस नीति को बजट के तहत लेके आती है, उसमें क्या-क्या व्यय किए जाते हैं, इनके माध्यम से जितने भी उसके उद्देश्य होते हैं, क्या-क्या उनके अनुसार कार्यक्रम होते हैं, उनके माध्यम से संसाधनों का आवंटन किया जाता है। फिर हम बात करते हैं जो भी नियम कायदे कानून होते हैं, शासन होता है, वो किस तरह से लोकनीति के अंदर आते हैं। तो जो लोकनीति होती है वो उद्योग, उपभोक्ता संरक्षण, पर्यावरण नियमों और जितने भी सामाजिक सुरक्षा के जितने भी मुद्दे होते हैं उन सभी पहलुओं को नियंत्रित करने वाले नियमों की स्थापना करती है, ठीक है, नियमों का निर्माण करती है। ये जो नियम होते हैं शासन में निष्पक्षता, पारदर्शिता यानी कि ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी, जवाबदेही को तय करते हैं, उनकी जवाबदेही को बढ़ाते हैं, ठीक है। तो नियम और शासन से मतलब समझ आ गया, जितने भी उद्योग से संबंधित मुद्दे होते हैं, उपभोक्ता संरक्षण संबंधित मुद्दे होते हैं, पर्यावरणीय जितने भी नियम होते हैं, सामाजिक सुरक्षा से संबंधित जितने भी नियम होते हैं, उन सभी पहलुओं को नियंत्रित करने का काम लोकनीति के माध्यम से किया जाता है। और जो भी नियंत्रित करने का काम करेगा, जो नियम करेंगे, उन नियमों को बनाने का, उनकी स्थापना करने का काम लोकनीति के माध्यम से किया जाता है। अब इससे समझ आ गया, निष्पक्षता, पारदर्शिता और जवाबदेही को हमें इसमें बढ़ाना होता है। फिर हम बात करते हैं सामाजिक न्याय और समानता के बारे में। सामाजिक न्याय से तात्पर्य होता है कि समाज में जितने भी वर्ग हैं, जितने भी समुदाय हैं, जितने भी लोग हैं, उनके बीच में किसी भी तरह का भेदभाव ना हो। तो सामाजिक न्याय और समानता को बढ़ावा देने में ये जो लोकनीति होती है काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है।
इसमें क्या क्या होता है, ये जो लोकनीति होती है असमानता को कम करने के लिए, जो हमारे समाज में, हमारी सोसाइटी में जाति, लिंग आधारित जो भी भेदभाव चलते हैं समाज पे, जो भी हमारी स्थिति होती है आर्थिक स्थिति के आधार पर, उनको बिना देखे समाज के लिए जो सभी वर्ग होते हैं उनके लिए अवसर और सेवाओं समान पहुंच को सुनिश्चित करने का काम लोकनीति के माध्यम से किया जाता है। ठीक है, उसके बाद हम बात करते हैं हितधारक जुड़ाव। हितधारक जुड़ाव से मतलब मैंने आपको बता दिया कि एक ऐसा वर्ग होता है, एक ऐसा समुदाय होता है जो कि उस नीति से प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित होता है। ठीक है, तो जो सरकारी एजेंसियां, नागरिक संगठन, व्यवसायों, समुदायों और व्यक्तियों व्यक्तियों सहित विभिन्न हितधारकों के साथ जुड़ाव लोकनीति में शामिल होता है। जो अगर हमें जो सोसा जो नीति होती है उसको अधिक समावेशी बनाना है, अधिक सबसे ज़्यादा इंक्लूसिव बनाना है, जिसमें समाज के सभी वर्गों का, सभी लोगों का प्रतिनिधित्व हो सके, तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, हमें जो हितधारक होते हैं उससे जुड़ना होगा। ठीक है, उस समाज के सभी हितधारकों से जुड़ना हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा आवश्यक हो जाता है। फिर हम बात करते हैं कार्यान्वयन और मूल्यांकन। अगर हम जो भी नीति आ रही है हम उसका समय पे मूल्यांकन नहीं करेंगे तो वो एक टाइम के बाद बेकार हो जाएगी। ठीक है, तो उसमें समायोजन और सुधार करने की जो क्षमता होती है, जो कैपेबिलिटी होती है, वो हमें बरकरार बरकरार रखनी होती है, जो कि हम मूल्यांकन के आधार पर, मूल्यांकन की सहायता से कर सकते हैं। तो जो लोकनीति होती है उसकी प्रभावशीलता, उसकी दक्षता को प्रभाव का आकलन करने के लिए जो नीतिगत पहलें होती हैं उनको लागू करने के लिए, मूल्यांकन करने के लिए पहलुओं को इसमें शामिल किया जाता है। इसमें निगरानी यानी कि ऑब्जर्वेशन और इवैल्यूएशन जो होता है वो नीति निर्माताओं को समय के अनुसार नीतियों में समायोजन और सुधार करने की अनुमति प्रदान करता है। यानी कि अगर कोई भी नीति निर्माता किसी नीति में परिवर्तन लेके आना चाहता है तो हमें पता है जो नीतियाँ होती हैं वो समय के अनुसार अपने आप में समाज में बदलती रहती हैं, तो उसमें समायोजन करने की जो क्षमता होती है वो होनी चाहिए। ठीक है, उसमें परिवर्तन आराम से किए जा सकें, तो ये जो समायोजन करने की जो क्षमता होती है वो मूल्यांकन के आधार पर तय की जा सकेगी कि इस नीति में अब इस पर्टिकुलर टाइम पर हमें उसमें चेंजेस लाने हैं, उसमें एडजस्टमेंट करना है, और जो हमारा समाज है वो इस नीति से अब खुश नहीं है। फिर मैंने बात करी थी वैश्विक परस्पर निर्भरता के बारे में। वैश्विक परस्पर निर्भरता का अर्थ होता है कि जो पूरा वर्ल्ड है, पूरे जितने भी वर्ल्ड में जितने भी देश हैं वो आपस में एक दूसरे पर निर्भर होते जा रहे हैं, और कुछ ऐसे सामाजिक मुद्दे, कुछ ऐसी चुनौतियां हमें आज के टाइम पे देखने को मिलती हैं जो किसी एक देश पर अपना प्रभाव न डालकर पूरे विश्व पर अपना प्रभाव डालती हैं। अब इन मुद्दों में हमें पता है कि जलवायु परिवर्तन, आतंकवाद, संक्रामक रोग, ठीक है, जैसी कुछ वैश्विक चुनौतियों का सामना करने के लिए जो जो राष्ट्रीय सीमाओं से परे भी फैली हुई हैं उनके लिए नीतियां शामिल होती हैं इसमें, ठीक है। जैसे हाँ, अगर हम बात करते हैं संक्रामक रोगों के बारे में, जैसे कोरोना आया था हमारे 2020 तक 20 में, और वहाँ पर हमें कुछ ऐसे इसके भयावह दृश्य देखने को मिले थे। वहाँ पर हमें पता है कि जो कुछ देश थे, जैसे भारत ने अपनी नीतियों को विस्तार किया और अलग-अलग देशों में जो गरीब देश थे वहाँ पर अपनी वैक्सीन को भेजा था, ठीक है। तो ये एक वैश्विक परस्पर निर्भरता का उदाहरण हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, लोक नीति निर्माण में विभिन्न प्रारूप, प्रारूप का मतलब होता है मॉडल, मॉडल के महत्व की चर्चा कीजिए, ठीक है। तो सबसे पहले हम समझते हैं मॉडल की क्या इंपॉर्टेंस होती है। तो जो अलग-अलग तरह के जो मॉडल्स होते हैं, प्रारूप होते हैं, वो समाज में जितने भी जटिल मुद्दे होते हैं उनको समझने में, जो भी हम नीतिगत निर्णय लेते हैं उनके परिणामों को समझने के लिए, और क्या-क्या उस समस्या के प्रभावी समाधान हो सकते हैं उसके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर हम बात करते हैं, ये जो मॉडल्स होते हैं वो नीति निर्माताओं का मार्गदर्शन करते हैं, उनके लिए एक ड्राफ्ट तैयार करने में काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अगर हम मॉडल्स के बारे में बात करते हैं तो हमें टोटल सात मॉडल देखने को मिलते हैं, जिसमें सबसे पहला होता है संस्थागत मॉडल, दूसरा होता है तर्कसंगत मॉडल, तीसरा है अभिजात मॉडल, चौथा है अभिवृद्धि मॉडल, पांचवा है जिसको हम समूह मॉडल बोलते हैं, छठा है व्यवस्था मॉडल, और जो सातवां होता है उसको बोलते हैं खेल सिद्धांत या फिर sports theory of policy making, ठीक है। सबसे पहले हम बात करते हैं संस्थागत मॉडल के बारे में। तो ये जो मॉडल होता है कुछ नियमों, मानदंडों और शासन की वकालत करता है, उसके महत्व पर जोर देता है, और ये इन्वेस्टिगेट करता है, ये इस चीज़ की जांच करता है कि जो संस्थागत व्यवस्थाएं हैं उनका व्यवहार, उनका सहयोग और उनकी जो सामूहिक कार्रवाई है वो किस तरह से नीति को प्रभावित करती है, किस तरह से नीति निर्माण को प्रभावित करती है। फिर अगर हमें एक प्रभावी नीति का निर्माण करना है, नीति को निर्मित करना है, तो सबसे पहले हमें जितनी भी संस्थाएं होती हैं उनकी गतिशीलता को समझना पड़ेगा, उन जो संस्थागत गतिशीलता होती है उसको समझना पड़ेगा, तभी हम जाके एक प्रभावशाली नीति का निर्माण कर सकते हैं। फिर हम बात करते हैं तर्कसंगत मॉडल के बारे में, यानी कि rational model of policy making. अब ये जो तर्कसंगत मॉडल होता है इसमें हम सिर्फ अच्छी अच्छी चीज़ों को सोचते हैं। हम सोचते हैं कि ये हमारे सामने समस्या है, इसका ये समाधान हो सकता है और सबसे अच्छा समाधान ये हो सकता है, बस काम खत्म हो जाता है। फिर यहाँ पे हम समस्या देखते हैं, उसकी पहचान करते हैं, उसको एनालाइज करते हैं और इसका जो अफेक्टिव जो समाधान हो सकता है, जो प्रभावी समाधान होता है, हम उसको अपनाते हैं, तब जाके वो समस्या अपने आप खत्म हो जाती है। तो इसके अनुसार जो नीति निर्माता होते हैं समस्याओं की पहचान करते हैं, प्रासंगिक जानकारी इकट्ठा करते हैं, यानी कि जो रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन होती है उसके लिए उसको इकट्ठा करते हैं, उसका मूल्यांकन कर, करते हैं, यानी कि इवैल्यूएशन करते हैं, उसको जांच करते हैं, और जो सबसे कुशल समाधान होता है उसका चयन करते हैं, यानी कि उसको खोजते हैं और उसको अप्लाई करते हैं, तब जाके वो समस्या अपने आप खत्म हो जाती है। इसका जो उद्देश्य होता है सभी विकल्पों और उनके परिणामों पर विचार करके सामाजिक कल्याण को बढ़ावा देना है, ठीक है।
अब ये जो मॉडल है ना, ये हमारे पास कई तरह के जो समाधान होते हैं वो आ जाते हैं, हमारे पास कई तरह के विकल्प आ जाते हैं। तो उन विकल्पों की जांच करना, उनके परिणामों की जांच करना कि हम ये विकल्प अगर लगाएंगे तो इसका ये परिणाम हो सकता है, ठीक है। तो इन चीज़ों के लिए इस मॉडल का उपयोग किया जाता है। फिर हम बात करते हैं अभिजात मॉडल के बारे में, elite model of the policy making. अब इलाइट मॉडल में हमें पता है कि कुलीन वर्ग आता है, जो समाज का सबसे प्रतिष्ठित वर्ग होता है, जो अमीर वर्ग होता है, वो अभिजात वर्ग के अंदर आता है। तो जो सरकार की जो निर्णय लेने की जो व्यवस्था होती है उसमें कुलीन वर्ग का प्रभुत्व होता है, वर्चस्व होता है। इसमें जो अभिजात वर्ग होता है उसकी जो प्राथमिकताएं होती हैं, उनकी जो प्रायोरिटीज होती हैं, उनको यहाँ पे पहले रखा जाता है। जितने भी नौकरशाह होते हैं यानी कि ब्यूरोक्रेट्स और जो भी गवर्नमेंट मिशनरीज होती हैं, मशीनरीज होती हैं, केवल अभिजात वर्ग के लिए जो नीतियां होती हैं उनको लागू करती हैं, ठीक है, इस मॉडल के अंतर्गत। और ये होता इसलिए है कि जो लोग होते हैं, वहाँ की जनता होती है, उसको सार्वजनिक नीति के बारे में कम जानकारी होती है और वे कम जागरूक होते हैं, ठीक है। फिर हम बात करते हैं अभिवृत्ति मॉडल के बारे में। ये जो मॉडल है वो चार्ल्स लिंडब्लूम के द्वारा प्रतिपादित किया गया था, उनके द्वारा दिया गया था। इस मॉडल में क्या होता है, इस मॉडल में ये फोकस किया जाता है कि जो नीति निर्माण होता है, नीति निर्माता होते हैं, वो व्यापक सुधारों यानी कि जो बड़े-बड़े सुधार होते हैं उनके बजाय छोटे और वृद्धिशील परिवर्तनों को अपनाएं, तब जाके हम नीति निर्माण कर सकते हैं, उसके माध्यम से नीति निर्माण हो सकता है। फिर ये जो ये जो मॉडल है ये निर्माताओं की संज्ञानात्मक क्षमताओं की सीमाओं को बताता है और जितने भी हितधारक होते हैं उनका क्या-क्या प्रभाव होता है उसके उसको स्वीकार करने का काम करता है। फिर इसका जो महत्व है वो हमें यथार्थवादी दृष्टिकोण, यथार्थवाद का मतलब होता है जो समाज में जैसा घटित हो रहा है वो हमें वैसा का वैसा दिख रहा है, ठीक है। तो जो समाज में घटित हो रहा है, जिस तरह से पॉलिसीज वगैरह बनाई जा रही हैं, तो उसका दृष्टिकोण, समय, संसाधन और जो राजनीतिक व्यवहार होती हैं उनकी समस्याओं को पहचानने में ये महत्व होता है, महत्व काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। फिर हम बात करते हैं समूह सिद्धांत के बारे में। आपको पता है हमारे समाज में अलग-अलग तरह के समूह हैं, ठीक है। समाज में हमारे अलग-अलग समूह होते हैं और उन समूहों की जो मांगें होती हैं वो सबकी अलग-अलग होती हैं। तो इसीलिए जो सरकार होती है वो सभी की मांगों को पूरा करती है और एक संतुलन संतुलन बिठाने का काम करती है और इसी के तहत जो नीतियां होती है उनको बनाया जाता है। फिर हम बात करते हैं व्यवस्था मॉडल के बारे में। व्यवस्था मॉडल एक ऐसा मॉडल होता है जिसमें ये एक अंतर्विषयक मॉडल होता है, यानी कि एक इंटरडिसिप्लिनरी मॉडल होता है। इसमें जो नीति निर्माण के जितने भी कारक होते हैं वो एक दूसरे पर आश्रित होते हैं, आश्रित घटकों के साथ एक जटिल गतिशील प्रणाली के रूप में इसको बताता है, ठीक है। अब जैसे अगर हमें एक पॉलिसी बनानी है जो समाज का विकास करे, अगर हम एक पॉलिसी को बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले हमें ये ध्यान रखना होगा कि वो एक सामाजिक हो, यानी कि समाज का विकास करे और साथ ही साथ उसका आर्थिक महत्व भी बढ़े, समाज में लोगों के पास आर्थिक संसाधन भी आए उस पॉलिसी के तहत। और साथ ही साथ हमें हमें ये भी ध्यान रखना होगा कि ये जो पॉलिसी आती है उसके जो प्रभाव होते हैं वो पर्यावरण को प्रभावित ना करें, ठीक है। तो आप आपने अभी ये चेक करा है ना कि किस तरह से ये आपस में एक दूसरे से कनेक्टेड है। सबसे पहले हम एक, एक पॉलिसी को बनाना है जो सामाजिक विकास करे, जिससे कि आर्थिक विकास संभव हो सके और जो पर्यावरण को नुकसान ना पहुंचाए। तो ये सब चीज़ें आपस में एक दूसरे से अंतर संबंधित हो जाती हैं। तो ये जो मॉडल है, ये जो सिद्धांत है, वो इसी चीज़ पर जोर देता है। फिर अगर हम बात करते हैं इसके अनुसार जो नीति निर्माता होते हैं उनको परिणामों का अनुमान लगाने के लिए, हस्तक्षेप की पहचान करने के लिए और जितने भी नीति निर्माता निर्माण होते हैं, क्रियान्वयन होते हैं, कार्यान्वयन होते हैं, उनके दृष्टिकोण को बढ़ाने के लिए ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। फिर हम बात करते हैं खेल सिद्धांत के बारे में। तो जो खेल सिद्धांत है, इस सिद्धांत के अनुसार ये कहा जाता है कि जो नीति निर्माण है एक संघर्षपूर्ण प्रक्रिया है, यानी कि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा संघर्ष होता है, ठीक है, जिसमें जो हित हितग्राही होते हैं, हितग्राही होते हैं समाज के जो भी सदस्य होते हैं उनको हितग्राही बोला जाता है, के बीच रूपांतरण और समझौता शामिल होता है, ठीक है, यानी कि जो नीति निर्माता होते हैं और जो हितग्राही होते हैं उनके बीच में समझौता होता है इस सिद्धांत के अंतर्गत। इस सिद्धांत के अनुसार नीति निर्माण की जो प्रक्रिया है उसको एक खेल के रूप में देखा जाता है, ठीक है, खेल के रूप में इसको देखा जाता है, जिसमें जो नीति निर्माता होते हैं और जो हितग्राही होते हैं एक दूसरे के साथ आपस में खेलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो है भारत में स्वतंत्रता के उपरांत नीति निर्माण विचारधारात्मक परिवर्तन का परीक्षण कीजिए, ठीक है, यानी कि भारत में जब आज़ादी मिली थी भारत को, उसके बाद से लेकर आज तक हम देखते हैं अलग अलग तरह की जो नीतियाँ बनी बनती हैं उनमें किस तरह से हमारी जो विचारधारा है वो परिवर्तित होती आई है, ठीक है। तो हम बात करते हैं उन्नीस सौ सैंतालीस में हमें पता है भारत को स्वतंत्रता मिली थी, उसकी प्राप्ति के बाद देश के बाद भारत के जो नीति निर्माण परिदृश्य में हमें महत्वपूर्ण वैचारिक परिवर्तन या फिर बदलाव देखने को मिलते हैं। ये जो परिवर्तन है अलग अलग कारणों से आते हैं, उससे प्रभावित होते हैं, जिसमें सबसे पहला कारण होता है जो राजनीतिक नेतृत्व होता है उसमें बदलाव हुआ था। हमें पता है जब आज़ादी के टाइम पे जो भारत के जो पहले प्रधानमंत्री थे वो थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, उसके बाद में लाल बहादुर शास्त्री आए, इंदिरा गांधी आई, अलग अलग टाइम पर अलग अलग प्रधानमंत्रियों का यहाँ पे शासन रहा था, ठीक है। तो राजनीतिक नेतृत्व में जो बदलाव आता है वो भी हमारी जो नीति निर्माण की जो प्रक्रिया होती है, विचारधारा होती है, उसको प्रभावित करता है। सामाजिक और आर्थिक स्थिति भी इस चीज़ को प्रभावित करती है हमारी विचारधारा को। अगर हम बात करते हैं आज़ादी के टाइम पे जो भारत था सामाजिक रूप से काफ़ी पिछड़ा था, समाज में ऊंच नीच भेदभाव काफ़ी ज़्यादा थे, ठीक है। और हम बात करते हैं आर्थिक स्थिति के आधार पर भारत के पास इतना पैसा नहीं था कि वो अपनी जनता का पेट भर सके, इसलिए हमें अलग देशों से सहायता मांगनी पड़ी थी। तो हमारी आर्थिक स्थिति इतनी अच्छी नहीं थी, लेकिन आज के टाइम पे अगर हम देखते हैं तो हमारी जो आर्थिक स्थिति है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, हम दूसरे देशों का भी पेट भर सकते हैं, उनकी सहायता करते हैं। अगर हम बात करते हैं वैश्विक रुझान किस तरह से जो जो विचारधारा होती है नीति निर्माण की उसको प्रभावित करते हैं। हमें पता है भारत जब आज़ाद हुआ था तो उसके पास कई सारे विकल्प थे, उसके पास सोवियत संघ में शामिल होने का विकल्प था, अमेरिका के पास जाने का विकल्प था, लेकिन भारत ने इन दोनों को छोड़कर एक अलग से गुट बनाया जिसका नाम था धर्मनिरपेक्षता, ठीक है। तो वहाँ से उस उसके लिए विश्व के अलग अलग देशों का रुझान बदल गया था, रुझान काफ़ी अच्छा नहीं था। हालाँकि फिर भी अमेरिका का रुझान अच्छा नहीं था, लेकिन जो सोवियत संघ था, जो रूस था, उसका रुझान भारत के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा था, दोस्तीपूर्ण हमेशा उसका व्यवहार रहा था। तो हम कह सकते हैं जो हमारी जो नीति निर्माण की जो विचारधारा होती है वो वैश्विक रुझानों से भी परिवर्तित होती रहती है, उसमें परिवर्तन आते रहते हैं। फिर देश के भीतर वैचारिक बहस कैसे चलती है, उसको प्रभावित करती है। जहाँ पर हम स्टार्टिंग की बात करते हैं वहाँ पर समाज में जितने भी आंदोलन हुए थे वो कहीं ना कहीं अपने अस्तित्व की लड़ाई के लिए लड़े लड़े गए थे। समाज में जो ऊंच नीच थी, भेदभाव थी, उसको ख़त्म करने के लिए लड़े गए। फिर उसके साथ साथ धार्मिक कुछ आंदोलन भी स्टार्ट हुए थे। तो इन चीज़ों ने आज के टाइम पे जो नीति की जो विचारधारा होती है, नीति निर्माण की जो विचारधारा होती है, उसमें काफ़ी ज़्यादा परिवर्तन हमें देखने को मिलते हैं। फिर हम बात करते हैं, इसमें तीन तरह की हम बात करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे नेहरूवादी समाजवाद के बारे में, फिर भारत में उदारीकरण और आर्थिक सुधार हुए थे उन चीज़ों के बारे में बात करेंगे, फिर हम बात करेंगे सामाजिक न्याय और समावेशी विकास पर हमने किस तरह से ध्यान दिया, ध्यान केंद्रित किया। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं नेहरूवादी समाजवाद के बारे में, तो उस टाइम पे जो प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू, उनके नेतृत्व में विकास के लिए भारत ने समाजवादी दृष्टिकोण को अपनाया था। समाजवाद को यहाँ पे काफी ज्यादा महत्व दिया गया था। इसमें धन के पुनर्वितरण, भूमि सुधारों को लागू करने और पंचवर्षीय योजनाओं, उद्योगों के राष्ट्रीयकरण, हरित क्रांति जैसी कुछ नीतियों के माध्यम से सामाजिक कल्याण को बढ़ावा देने की बात कही थी। फिर जो राज्य के नेतृत्व में औद्योगिकरण हुआ था उस पर केंद्रीय योजना और प्रमुख क्षेत्र में जो सार्वजनिक क्षेत्र के प्रभुत्व पर जोर देकर मिश्रित अर्थव्यवस्था की स्थापना यहाँ पे करी गई थी। आपको पता है जब भारत आज़ाद हुआ था तब उसके पास दो विकल्प थे, एक तो समाजवाद की तरफ जा सकता था और दूसरा पूंजीवाद की तरफ जा सकता था, जिससे एक तरफ पूंजीवाद का साथ देकर वो अमेरिका के गुट में शामिल हो सकता था और समाजवाद का साथ देकर वो सोवियत संघ के गुट में शामिल हो सकता था। लेकिन भारत ने एक अलग अर्थव्यवस्था को अपनाया जिसका नाम था मिश्रित अर्थव्यवस्था, और सोवियत संघ और अमेरिका के साथ को नकार दिया था। ठीक है, तो वहां पर उसने बात करी थी राज्य के नेतृत्व में हम अपना औद्योगिकरण करेंगे, केंद्रीय योजनाओं को लेकर आएंगे, सार्वजनिक क्षेत्र का हमारी व्यवस्था पर प्रभुत्व रहेगा, इसके साथ में हम मिश्रित अर्थव्यवस्था को यहाँ पे स्थापित करते हैं। इसमें जो नेहरू थे उनके धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक और न्यायपूर्ण समाज ने राष्ट्र निर्माण, शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए अनुसंधान, जो वैज्ञानिक अनुसंधान होते हैं, तकनीकी विकास होते हैं, उनको बढ़ावा देने के लिए नीतियों को काफ़ी ज़्यादा प्रभावित किया है और कहीं ना कहीं हमें आज के टाइम पे भी इन चीज़ों को देखने को मिलता है। ठीक है, फिर हम बात करते हैं उदारीकरण और आर्थिक सुधार के बारे में। तो 1991 में सोवियत संघ का जब विघटन हो गया था और देश में आर्थिक संकट आया था, तो उस चीज़ ने भारत की जो भारत को अपनी आर्थिक नीतियों और मूल्यांकन को करने के लिए काफ़ी ज़्यादा विवश कर दिया था। हमें पता है 1991 में जब एलपीजी रिफॉर्म्स आए थे वो इस वजह, इसी वजह से आए थे कि भारत में जो आर्थिक संकट आर्थिक संकट मंडरा था मंडरा रहा था उसको कम किया जा सके।
उस टाइम पे जो प्रधानमंत्री थे वो नरसिम्हा राव थे और जो वित्त मंत्री थे वो डॉक्टर मनमोहन सिंह थे। उनके नेतृत्व में भारत ने आर्थिक उदारीकरण और वैश्वीकरण सुधार किए थे, जिसको हम एलपीजी रिफॉर्म्स के नाम से भी बोल, बोलते हैं, ठीक है। एलपीजी रिफॉर्म्स के नाम से भी जानते हैं। एलपीजी यानी कि लिबरलाइजेशन उदारवाद, प्राइवेटाइजेशन निजीकरण और ग्लोबलाइजेशन यानी कि वैश्वीकरण। तो इन चीज़ों को हम इस रूप से जानते हैं। अब ये जो सुधार आए थे इनमें औद्योगिकरण की जो लाइसेंसिंग प्रणाली होती है उसको ख़त्म करना शामिल था, व्यापारिक बाधाओं को कम करा जा सके जिससे कि व्यापार ज़्यादा से ज़्यादा किया जा सके। पहले 1991 से पहले हमें कोई भी उद्योग डालना होता था तो सबसे पहले लाइसेंस लेना पड़ता था, ठीक है, तो काफ़ी ज़्यादा समस्याएं आती थी। लेकिन एलपीजी रिफॉर्म्स के तहत लाइसेंसिंग प्रणाली को ख़त्म कर दिया गया, व्यापार में जो बाधाएं आती थी, समस्याएं आती थी, उनको ख़त्म कर दिया गया, राज्य के स्वामित्व वाले उद्योगों का निजीकरण कर दिया यानी कि प्राइवेटाइजेशन कर दिया और अर्थव्यवस्था को विदेशी निवेश के लिए खोल दिया गया था, ठीक है। तो इन सुधारों के तहत ये सब काम किए गए थे। फिर इस बदलाव ने जो नेहरूवादी समाजवादी मॉडल था उससे अधिक बाजार उन्मुख दृष्टिकोण को अपनाया। नेहरूवादी समाजवादी मॉडल में हम सबसे पहले हम बात करते थे समाजवाद पर, लेकिन जब एलपीजी रिफॉर्म्स आए थे तो हमने हमने ध्यान केंद्रित किया अपना बाजार की तरफ कि हमें भी हमें अब इसमें प्रतिस्पर्धा करनी चाहिए, हमें भी इसमें शामिल होना चाहिए। अब ये जो एलपीजी रिफॉर्म्स आए थे उसमें निजी उद्यम, प्रतिस्पर्धा और जो वैश्विक अर्थव्यवस्था में एकीकरण की बात कही थी उस पर जोर दिया था। अब भारत भी अपने निजी उद्यमों को काफ़ी ज़्यादा प्रोत्साहित कर रहा था, उस प्रतिस्पर्धा में यानी कि कंपटीशन में जा रहा था और वर्ल्ड लेवल पे जो भी जो ग्लोबल इकोनॉमी होती है उसका एक इंपॉर्टेंट पार्ट बन रहा था। और आज के टाइम पे हमें पता जो भारत है वो वर्ल्ड की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। फिर उसके बाद कुछ समावेशी और सामाजिक विकास सामाजिक और समावेशी विकास कार्यक्रम चलाए गए थे। अब इसके तहत हमने सुनिश्चित किया कि समाज में जितने भी वर्ग हैं उनको समान रूप से न्याय वितरित हो सके, ठीक है, जितने भी आर्थिक संसाधन होते हैं उनकी जो बेसिक आवश्यकताएं होती हैं, बेसिक नीड्स होती हैं, उनको पूरा किया जा सके और समाज के सभी वर्गों को एक साथ लेकर उनका विकास किया जा सके। जो भारतीय नीति निर्माण में सामाजिक न्याय और समावेशी विकास पर अब ध्यान केंद्रित होने लगा था। इसके तहत मनरेगा यानी कि महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम, आरटी यानी कि राइट टू एजुकेशन एक्ट, शिक्षा का अधिकार और एन एच एन आर एच एम यानी कि राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन की शुरुआत की गई थी। और इसका ये लक्ष्य रखा गया था कि हम सबसे पहले सामाजिक कल्याण को बढ़ावा देंगे, गरीबी को खत्म करेंगे और जो समाज के वंचित वर्ग हैं, हाशिए पर जितने भी समुदाय हैं, उनके लिए जो बुनियादी सेवाएं होती हैं उन तक उन चीज़ों को पहुंचाएंगे। बेसिक सेवाओं से तात्पर्य एक ऐसी सेवाएं ऐसी सेवाएं होती हैं जिनसे उसको अपना जीवन निर्वहन करने में कोई समस्या ना आ सके, उसको शिक्षा का अधिकार मिल सके, वो पढ़ सके, अच्छे से खा सके और अपना इलाज करवा सके। इसी के तहत इन सारी चीज़ों को लेके आए थे। आपको पता होगा जो मनरेगा होती है उसके तहत सरकार जो होती है ग्रामीण क्षेत्रों में कम से कम सौ दिन रोजगार की गारंटी देती है। आरटीई एक्ट में जो सात से चौदह वर्ष के जो बच्चे होते हैं उनको शिक्षा का अधिकार दिया जाता है। इसके तहत फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन की बात की जाती है, ठीक है। और जो राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन होता है, लोगों को, जनता को स्वास्थ्य का अधिकार देता है, अपना इलाज करवा सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो नीति विश्लेषण के उदारवादी और मार्क्सवादी सिद्धांत का विश्लेषण कीजिए। अब हम पढ़ेंगे उदारवादी सिद्धांत और मार्क्सवादी सिद्धांत के बारे में। तो जो नीति निर्माण का उदारवादी सिद्धांत है वो कुछ चीज़ों को बताता है, उस कुछ चीज़ों पर अपने विचार रखता है। इसमें हम बात करेंगे कि जो व्यक्तिगत स्वतंत्रता और सीमित सरकार है उस पर क्या विचार हैं इसके, बाजार अर्थव्यवस्था और निजी संपत्ति, कानून का शासन और नागरिक स्वतंत्रता पर इनके क्या विचार हैं, कल्याणकारी राज्य और सामाजिक सुरक्षा जाल के बारे में ये लोग क्या कहते हैं, और बहुलवाद और विचारशील लोकतंत्र के लिए ये इनके क्या विचार हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं व्यक्तिगत स्वतंत्रता और सीमित सरकार के बारे में। जो उदारवाद है वो मानता है कि कुछ मौलिक मूल्य होते हैं, कुछ फंडामेंटल वैल्यूज होती हैं, उनके तहत हर व्यक्ति को व्यक्तिगत स्वतंत्रता देनी चाहिए, उस पर जोर देना चाहिए, व्यक्तिगत स्वतंत्रता सभी को प्राप्त होनी चाहिए। ये जो उदारवादी सिद्धांत है वो ये मानता है कि अर्थव्यवस्था और समाज में जो राज्य का हस्तक्षेप होता है वो न्यूनतम न्यूनतम होना चाहिए, यानी कि यह अर्थव्यवस्था और समाज में न्यूनतम राज्य हस्तक्षेप की प्राथमिकता में विश्वास करता है। यानी कि जो अर्थव्यवस्था से संबंधित जितने काम होते हैं समाज में जो राज्य का हस्तक्षेप है वो बहुत ज़्यादा कम होना चाहिए। इनके अनुसार व्यक्तियों को सरकार के हस्तक्षेप के बिना अपने हितों और अपनी आकांक्षाओं को, अपने सपनों को पूरा करने के लिए स्वतंत्र होना चाहिए। यानी कि उसके पास इतनी स्वतंत्रता होनी चाहिए कि व्यक्ति अपनी सरकार की सहायता के बिना अपने दम पर अपने सपनों को, अपनी महत्वाकांक्षाओं को पूरा कर सके। उसके बाद बहुलवाद और विचारशील लोकतंत्र। बहुलवाद का अर्थ होता है कि एक ऐसा सिस्टम होता है जहां पर समाज के जितने भी वर्ग होते हैं उन सभी का समान प्रतिनिधित्व बहुलवाद के अंतर्गत पाया जाता है। अब जो उदारवाद होता है वो बहुलवाद और सहिष्णुता को महत्व देता है। सहिष्णुता इन टॉलरेंस या फिर सॉलिडेरिटी जिसको बोलते हैं। लोकतांत्रिक जो शासन होता है संरचनाओं की वकालत करता है, विचार विमर्श समझौते की सुविधा यहाँ पे ये प्रदान करता है कि समाज में जितने भी वर्ग होते हैं उनके बीच में आपस में विचार विमर्श होना चाहिए, उनके बीच में कभी संघर्ष होता है तो समझौता हो जाना चाहिए, समझौते की व्यवस्था करी जानी चाहिए। फिर उसके बाद जो नीति निर्माण की जो प्रक्रियाएं होती हैं उनको पारदर्शी, सहभागी और जवाबदेही की अपेक्षा करता है ये सिद्धांत, ठीक है। फिर उसके बाद हम बात करते हैं बाजार अर्थव्यवस्था और निजी संपत्ति के बारे में। तो जो उदारवाद है निजी संपत्ति अधिकारों, मुक्त उद्यम और प्रतिस्पर्धा पर आधारित बाजार अर्थव्यवस्था की वकालत करता है, यानी कि इसको महत्व देता है। ये कहता है कि लोगों के पास निजी अधिकार होने चाहिए, निजी संपत्ति होनी चाहिए, खुला व्यापार कर सकें, खुली प्रतिस्पर्धा होनी चाहिए, ठीक है, तभी जाकर हम हमारा जो समाज है वो विकास कर सकेगा। जो उदार सिद्धांत हैं उनके द्वारा जो निर्देशित नीतियां होती हैं वो आर्थिक दक्षता, उपभोक्ता की पसंद और निजीकरण, मुक्त व्यापार को प्राथमिकता देती हैं। फिर हम बात करते हैं कानून का शासन और नागरिक स्वतंत्रता के बारे में। तो उदारवादी जो सिद्धांत है वो कानून के शासन यानी कि रूल ऑफ लॉ, उसकी जो संविधान होता है उसकी संवैधानिकता पर और नागरिक स्वतंत्रता की सुरक्षा के महत्व पर जोर देता है। जो नीतियां होती हैं वो व्यक्तिगत अधिकारों की सुरक्षा, कानून के तहत समान व्यवहार सुनिश्चित करने के लिए, न्याय और निष्पक्षता के सिद्धांतों को बनाए रखने के लिए निर्मित की जानी चाहिए, की जानी चाहिए। फिर हम बात करते हैं कल्याणकारी राज्य और सामाजिक सुरक्षा के बारे में। जो कल्याणकारी राज्य एक ऐसी अवधारणा होती है जहां पर समाज के सभी जितने भी लोग होते हैं उन सभी को हमें कम से कम बुनियादी सुविधाएं दे सकें, जिससे कि वो अप, अपने जीवन में का अच्छे से निर्वाह कर सके। इसमें सामाजिक बीमा कार्यक्रम, शिक्षा, स्वास्थ्य देखभाल, सब्सिडी, बेरोजगारी जो लाभ होते हैं उनकी नीतियों का उद्देश्य व्यक्तिगत प्रोत्साहन और बाजार दक्षता को कम किए बिना बुनियादी स्तर की जो सामाजिक सुरक्षा होती है वो प्रदान करता है। यानी कि सामाजिक सुरक्षा से तात्पर्य एक ऐसी ऐसी सुरक्षा से होता है जहां पर व्यक्ति बिना किसी असुरक्षा के अपना जीवन यापन कर सके, और ये सरकार का दायित्व होता है कि वो लोगों को सुरक्षा प्रदान करे, सामाजिक सुरक्षा प्रदान करने का काम करे। फिर हम बात करते हैं जो नीति निर्माण का मार्क्सवादी सिद्धांत होता है उसके बारे में। तो इसमें हम बात करेंगे वर्ग संघर्ष और ऐतिहासिक भौतिकतावाद के बारे में, पूंजीवाद और निजी संपत्ति की आलोचना इन्होंने किस तरह से की है, वर्ग शासन के साधन के रूप में राज्य की परिभाषा इन्होंने क्या दी है, उद्योगों का समाजीकरण और योजना पर इनके क्या विचार रहे हैं, और अंतर्राष्ट्रीयवाद और साम्राज्यवाद विरोधी ये क्यों क्यों रहे हैं, इनकी वकालत क्यों करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं वर्ग संघर्ष और ऐतिहासिक भौतिकतावाद के बारे में। तो जो समाज है, ये मानते हैं कि जो समाज है वो वर्ग संघर्ष और भौतिक शक्तियों के द्वारा निर्मित है, उसका बना हुआ मानते हैं। वर्ग संघर्ष, जितने भी वर्ग हैं उनका आपस में संघर्ष होता रहता है, लड़ाई लड़ी लड़ाई चलती रहती है। मार्क्सवाद समाज को दो वर्गों में वर्गीकृत करता है, एक होता है अमीर और दूसरा होता है गरीब। तो उन दोनों के बीच में जो संघर्ष चलता रहता है उसी के तहत समाज हमारा बना हुआ है। इसमें जो आर्थिक संबंधी, सामाजिक और राजनीतिक संरचनाओं होती हैं उनका आधार मानते हैं कि जो समाज होता है, समाज में जो संघर्ष चलते हैं, जो संघर्ष होता है वो आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक संरचनाओं पर होते हैं। जो नीति निर्माण होता है उसमें मार्क्सवादी विश्लेषण सामाजिक वर्गों, पूंजीवादियों, पूंजीपतियों और श्रमिकों के बीच हितों और संघर्षों पर केंद्रित होता है। ठीक है, तो इनका कहने का तात्पर्य होता है कि ये जो मार्क्सवादी जो पूरा का पूरा जो विश्लेषण होता है वो सामाजिक जितने भी वर्ग होते हैं, पूंजीपति होते हैं, श्रमिकों के बीच संघर्ष होते हैं, उन पर केंद्रित होता है। यानी कि जब ये विश्लेषण करते हैं नीति निर्माण का तो ये सारी चीज़ों को ध्यान रखते हैं कि जो पूंजीपति वर्ग और श्रमिक हैं, यानी कि जो अमीर और जो गरीब हैं, उनके बीच में क्या संघर्ष चलता है, समाज में वर्गों की जो स्थिति है वो क्या होती है, तो इस चीज़ को केंद्र में रखकर वो अपना काम करते हैं, नीतियों का विश्लेषण करते हैं।
फिर हम बात करते हैं पूंजीवाद और निजी संपत्ति की आलोचना इन्होंने किस तरह से की। मार्क्सवाद का बस मेन मोटिव यही है कि हमें पूंजीवाद को खत्म करना है, ठीक है, और निजी संपत्ति के अधिकार को खत्म करना है, और राज्य में जितने भी उत्पादन के संसाधन होते हैं, साधन होते हैं, वहां पर हमें सामूहिक स्वामित्व को बढ़ावा देना है। तो जो मार्क्सवाद होता है पूंजीवाद को एक शोषण की एक ऐसी प्रणाली के रूप में मानता है, उसकी आलोचना करता है जो पूंजीपति वर्ग के हाथों में धन और शक्ति को केंद्रित करता है। यानी कि जो मार्क्सवाद है वो, वो कहता है कि जो पूंजीपति होते हैं, पूंजीवाद होता है, उसमें पूंजीपति वर्ग जो अमीर वर्ग होता है उसके हाथ में धन और समाज को संचालित करने की जो शक्ति होती है उसके हाथों में होती है। जो मार्क्सवादी नीतियां होती हैं उत्पादन के साधनों के निजी स्वामित्व को समाप्त करने, यानी कि जो निजी हाथों में जो संपत्ति होती है उसको खत्म करने, और जो आर्थिक संसाधनों पर सामूहिक स्वामित्व और लोकतांत्रिक नियंत्रण की स्थापना की वकालत करता है। यानी कि सबसे पहले हमें निजी संपत्ति को खत्म करना होगा और समाज में जो सामूहिक स्वामित्व होता है उसको बढ़ावा देना होगा। लोकतंत्र उस समाज पर, उस समाज की उत्पादन व्यवस्था पर लोकतंत्र, लोकतांत्रिक नियंत्रण होना चाहिए, ये कहा जाता है समाजवाद के अंदर। फिर वर्ग शासन के साधन के रूप में राज्य किस तरह से काम करता है, तो मार्क्सवाद के अनुसार जो राज्य वर्ग होता है शासन के एक साधन के रूप में काम करता है। यानी कि जो राज्य होता है वो एक ऐसा वर्ग होता है जो शासन के रूप में काम करता है, शासन करता है। मार्क्सवादी नीतियों का जो उद्देश्य होता है पूंजीवाद के प्रभुत्व को चुनौती देना, समाजवादी योजना, धन के पुनर्वितरण की वकालत करना होता है, ठीक है। और इन नीतियों के माध्यम से जो श्रमिक वर्ग होता है उनके हितों को साधना इनका महत्वपूर्ण लक्ष्य होता है, मेन मोटिव होता है। फिर हम बात करते हैं उद्योगों का समाजीकरण और योजना के बारे में। तो जो मार्क्सवादी जो नीति निर्माण होते हैं पूंजीवादी उत्पादन की प्रकृति को खत्म करने के लिए, यानी कि पूंजीवाद का पूरी तरह से विरोध करते हैं, संसाधनों के तर्कसंगत आवंटन के लिए, यानी कि समाज में सभी को सही तरीके से, एक न्यायपूर्ण तरीके से संसाधन सभी को प्राप्त होने चाहिए, जिससे कि समाज में जो ऊंच नीच है, जो भेदभाव है वो खत्म हो जाए, अमीरी गरीबी का जो अंतर है वो खत्म हो जाए, और समाजीकरण केंद्रीय योजना को प्राथमिकता देते हैं। अर्थव्यवस्था में राज्य का हस्तक्षेप समाजवादी उद्देश्यों को प्राप्त करने की दिशा में हो, यानी कि अगर हमें अर्थव्यवस्था को स्ट्रॉन्ग करना है तो उसमें राज्य का हस्तक्षेप होना चाहिए, तभी हम समाजवादी लक्ष्यों को प्राप्त कर सकें। जैसे हमें समाज में सभी लोगों को पूर्ण रोजगार देना चाहिए, आय का समान वितरण करना चाहिए और उत्पादक जो है संपत्तियों का सामूहिक स्वामित्व होना चाहिए। समाज में जितने भी संसाधन होते हैं, उत्पादन के जो संसाधन होते हैं, वहां पर सामूहिक स्वामित्व होना चाहिए। फिर अंतर्राष्ट्रीयवाद और साम्राज्यवाद विरोधी किस तरह से थी, तो इन्होंने कहा था जो श्रमिकों के बीच जो अंतर्राष्ट्रीय एकजुटता पर ये जोर देते कि देते थे कि जितने भी विश्व में श्रमिक हैं, जितने भी गरीब हैं, उनको आपस में एकजुट होना जा, हो जाना चाहिए, उनको किसी देश की सीमाओं में बंधे हुए नहीं होना चाहिए। और ये कहा करते थे कि समाजवाद और उपनिवेशवाद को हमें खत्म करना है, उसका विरोध करना है। जो मार्क्सवादी नीतियां साम्राज्यवादी विरोधी संघर्षों, वैश्विक स्तर पर पूंजीवाद के आधिपत्य को चुनौती देने के लिए अंतर्राष्ट्रीय सहयोग की वकालत करती हैं। यानी कि कहती हैं कि हमें सबसे पहले साम्राज्यवाद को खत्म करना है, उसके लिए संघर्ष करना पड़ेगा और पूंजीवाद के आधिपत्य को हमें चुनौती देनी है। इसके लिए हमें सभी को आपस में राष्ट्र की सीमाओं के परे आपस में सहयोग करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो वो है भारत में 1991 में प्रारंभ की गई आर्थिक उदारवादी उदारीकरण नीति का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। यानी कि भारत में जो एलपीजी रिफॉर्म्स आए थे उनमें जो आर्थिक उदारीकरण था उसके बारे में हमें बात करनी है, उसके क्या पॉजिटिव एस्पेक्ट थे और क्या नेगेटिव एस्पेक्ट थे, यानी कि उसके नकारात्मक और सकारात्मक पहलुओं के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो हम बात करते हैं 1991 में भारत में शुरू की गई आर्थिक उदारीकरण की नीति ने देश के पहलू पहले के जो समाजवादी उन्मुख आर्थिक मॉडल से एक महत्वपूर्ण प्रस्थान को चिन्हित किया था। 1991 से पहले हमारा फोकस था नेहरूवादी समाजवाद पर, जहां पर हम समाजवाद को काफ़ी ज़्यादा प्राथमिकता देते थे। लेकिन उसके बाद में एलपीजी रिफॉर्म्स आए थे और उसके बाद से जो हमारा मेन फोकस था वो बाजार पर हो गया, हमारा मेन फोकस ग्लोबल जो इकोनॉमी होती है उसमें शामिल होने पर हो गया। ठीक है, फिर हम इसके सकारात्मक पहलू पर बात करते हैं। ये जो आर्थिक सुधार आए थे इसके क्या क्या पॉजिटिव एस्पेक्ट थे। सबसे पहले हम बात करते हैं इसने आर्थिक विकास को काफ़ी ज़्यादा बढ़ावा दिया था। उदारीकरण ने जो भारतीय अर्थव्यवस्था थी उसकी उद्यमशीलता यानी कि उद्यम करने की, बिजनेस करने की भावना और गतिशीलता को उजागर किया कि हमारे पास भी इतना पोटेंशियल है कि हम भी व्यापार कर सकते हैं, उद्यम कर सकते हैं और एक प्रोग्रेसिवनेस को हम अचीव कर सकते हैं, गतिशीलता को प्राप्त कर सकते हैं। फिर जो ये जो गतिशीलता थी इसने इसकी भावना को उजागर किया, इसकी वजह से जो आर्थिक विकास की दर थी, जो डेवलपमेंट रेट थी वो काफ़ी ज़्यादा ऊंची हो गई और औद्योगिक लाइसेंसिंग को ख़त्म करके व्यापार की बाधाओं को कम किया, विदेशी निवेश को बढ़ावा दिया। ठीक है, इससे अधिक प्रतिस्पर्धा, नवाचार, इनोवेशन आए और हमारी जो कैपेबिलिटी थी उसमें काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट हुई। ठीक है, तो इस तरह से हमारा जो डेवलपमेंट हुआ था, इकोनॉमिकल डेवलपमेंट वो हुआ था। सबसे पहले हमारे अंदर हमारे अंदर हमें पता चला कि हमारे अंदर कितना पोटेंशियल है, हम किस तरह से बिजनेस कर सकते हैं और जो गतिशीलता होती है उसको प्राप्त कर सकते हैं। अब ये जो पोटेंशियल आई इसकी वजह से हमारा आर्थिक विकास संभव हो पाया और ये जो सब हुआ किसी वजह से हुआ था, जो लाइसेंसिंग प्रणाली थी उसको ख़त्म कर दिया गया, व्यापार के अंदर जो भी हम काम करते थे उसमें जो हमें समस्याएं आती थी उसको ख़त्म कर दिया गया और विदेशी निवेश को बढ़ावा देने के लिए जो हमारी अर्थव्यवस्था थी उसको खोल दिया। इससे क्या हुआ, जो भारतीय बाजार था उसमें काफ़ी ज़्यादा प्रतिस्पर्धा आई। प्रतिस्पर्धा बढ़ने के साथ में हमारी जो क्वालिटी थी, प्रोडक्ट की जो क्वालिटी थी भारतीय बाजार में काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो गई और हमारे अंदर एक दक्षता का विकास हुआ कि हम इससे और अच्छा कर सकते हैं। फिर हम बात करते हैं औद्योगिक उत्पादकता में वृद्धि हुई थी, यानी कि जो हमारी प्रोडक्टिविटी थी उसमें काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट हुआ था।
उद्योगों को अधिक खुले और प्रतिस्पर्धी माहौल में यानी कि कॉम्पिटेंसी बेस्ड एक एनवायरनमेंट मिला जहाँ पर वो जीवित रहने के लिए उत्पादकता में सुधार करने के लिए प्रोत्साहित हुए। अब जहाँ पर भी कंपटीशन होता है वहाँ पर अस्तित्व की लड़ाई होती रहती है। अगर हम आर्थिक क्षेत्र में बात करते हैं, प्रतिस्पर्धा होती है तो कंपनी जो होती है अपने आप में इनोवेशन लेके आती है, जहाँ पर वो अपने आप में बदलाव करती हैं और समाज के अनुरूप अपने आप को ढालने का काम करती है। वहाँ पर ही अगर उन्हें जिंदा रहना है, जीवित रहना है, तो उसके लिए हमें उनकी प्रोडक्टिविटी पर विश्वास करना होगा, उन्हें अपनी प्रोडक्टिविटी बढ़ानी होगी, तभी उनकी उत्पादकता में वृद्धि हो सकती है। फिर बात करते हैं वैश्विक अर्थव्यवस्था के साथ एकीकरण किस तरह से हुआ था। तो जो अर्थव्यवस्था थी उसको विदेशी व्यापार और निवेश के लिए खोलने से जो आ, जो वैश्विक अर्थव्यवस्था थी उसके साथ भारत का एकीकरण बढ़ गया था। हमने हमारी जो अर्थव्यवस्था थी उसको विश्व के लिए खोल दिया। अलग अलग जो देश हैं वो भारत में आकर इन्वेस्ट कर रहे थे, निवेश कर पा रहे थे एलपीजी रिफॉर्म्स के बाद। सेवा क्षेत्र का विस्तार हुआ था, यानी कि जो सर्विस सेक्टर था उसका काफ़ी ज़्यादा विस्तार हुआ। भारत में एमएनसीज कंपनीज आई थी और जिन्होंने भारत में रोजगार के काफ़ी ज़्यादा अवसरों को खोला था। उदारीकरण ने सेवा क्षेत्र यानी कि जो सर्विस सेक्टर है, आईटी का जो एरिया है, दूरसंचार है यानी कम्युनिकेशन वाला जो एरिया है, इससे तहत जो वित्तीय सेवाएं होती हैं उनका विकास करा था, उसकी गति को बढ़ावा दिया था। ये जो आज के टाइम पर जो सर्विस सेक्टर है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे आर्थिक विकास करता है। सबसे पहले हमारा जो हमारी जो पूरी जीडीपी थी उसमें जो कृषि है उसका <clears throat> भाग सबसे ज़्यादा होता था, लेकिन समय के साथ में जैसे जैसे एलपीजी रिफॉर्म्स आए उसके बाद में जो एलपीजी रिफॉर्म्स के बाद में जो भी सर्विस सेक्टर का जो यहाँ पे इंप्रूवमेंट हुआ उसके बाद से जो जीडीपी में सबसे ज़्यादा हिस्सा है, परसेंट है, वो सर्विस सेक्टर देने लगा। फिर राजकोषीय अनुशासन और मौद्रिक सुधार किस तरह से हुए? जो उदारीकरण था उसने अर्थव्यवस्था को स्थिर करने और मुद्रास्फीति को कम करने के लिए राजकोषीय अनुशा, अनुशासन और मौद्रिक सुधारों का मार्ग प्रशस्त किया था। यानी कि जो मुद्रास्फीति यानी कि इन्फ्लेशन होता है, महंगाई होती है, उसको कंट्रोल करने के लिए, अर्थव्यवस्था को स्थिर करने के लिए इस चीज का मार्ग प्रशस्त किया था इस एलपीजी रिफॉर्म्स ने। अब इसके नकारात्मक पहलू को देखते हैं। नकारात्मक पहलू क्या क्या थे इसके? तो सबसे पहले असमानता में वृद्धि हुई। हमें पता है जो शहरी अभिजात वर्ग था और जो कॉरपोरेट क्षेत्र था उसमें तो काफ़ी ज़्यादा हमें यहाँ पे उनको सपोर्ट देखने को मिलता है, उनका काफ़ी ज़्यादा विकास हुआ, ठीक है। इसकी वजह से क्या हुआ, जो आय असमानता थी उसको बढ़ावा मिला। जो समाज के जो वंचित समुदाय थे और जो ग्रामीण आबादी थी उसको इस चीज़ का लाभ नहीं मिल पाया, इस सुधारों का लाभ नहीं मिल पाया। उसके बाद बेरोजगारी का विकास हुआ। अब हमारी जो विकास की दर थी वो तो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई थी, लेकिन इसके साथ ही रोजगार का जो सृजन नहीं कर पा रहे थे हम लोग, जिससे एक ऐसी घटना सामने आई जिसे रोजगार रहित विकास के नाम से जाना जाता है। फिर हम बात करते हैं क्षेत्रीय असमानताओं के बारे में। क्षेत्रीय असमानता ऐसी असमानताएं हैं जहां पर हमने हम एक एग्जाम्पल के रूप में देखते हैं कि बिहार जो इतना अनडेवलप्ड स्टेट है और वहीं पर जो गुजरात है उतना डेवलप्ड स्टेट है। वहाँ पर कहीं ना कहीं जो नीतियाँ थी उन्होंने काफ़ी ज़्यादा अपना इम्पैक्ट छोड़ा है। ठीक है, उदारीकरण ने क्षेत्रीय असमानताओं में योगदान दिया है। कुछ राज्यों और शहरी केंद्रों में तेजी से विकास हुआ है लेकिन अन्य पिछड़ गए। एग्जाम्पल के लिए मैंने गुजरात और बिहार का एग्जाम्पल दिया है आपको। बिहार में डेवलप्ड डेवलपमेंट ना के बराबर है लेकिन गुजरात में डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा है। ठीक है, तो कहीं ना कहीं जो नीतियां हैं उन चीज़ों ने उस चीज़ को विकास को प्रभावित किया है। इससे बुनियादी ढांचे, निवेश और रोजगार के जो अवसर हैं उसमें क्षेत्रीय असमानताओं को बढ़ावा दिया है। भारी झटकों के प्रति संवेदनशीलता, हमारी जो अर्थव्यवस्था है वो भारी झटकों से, भारी खतरों से काफ़ी ज़्यादा संवेदनशील हो गई है। इसलिए हमें अपनी नीतियों को ऐसे बनाना होगा कि हम कि जो भारी झटके होते हैं वो हमें प्रभावित ना कर सकें। आपने सुना होगा कुछ वित्तीय संकट आते हैं, मूल्यों में उतार चढ़ाव होता है और जो व्यापारिक असंतुलन होता है वो बिगड़ जाता है। ठीक है, जो संतुलन होता है वो बिगड़ जाता है। ठीक है, ये इसी वजह से हो पाता है क्योंकि जो हमारी अर्थव्यवस्था है वो भारी झटकों के प्रति अधिक संवेदनशील हो गई है एलपीजी रिफॉर्म्स के बाद में। जैसे आपने देखा होगा विश्व में कहीं पे भी युद्ध होता है तो मा, जो मार्केट होती है वो नीचे चली जाती है, तो वो भी एक इसी चीज़ का उदाहरण है कि जो हमारी अर्थव्यवस्था है वो भारी झटकों से काफ़ी ज़्यादा संवेदनशील हो गई है, उससे काफ़ी ज़्यादा प्रभावित होने लगी है। अब इसके साथ ही पर्यावरणीय क्षरण हुआ था, एलपीजी रिफॉर्म्स आए थे, इसने औद्योगिक औद्योगिकरण को काफ़ी ज़्यादा बढ़ावा दिया, तीव्र औद्योगिकरण हुआ यानी कि बहुत ज़्यादा इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ। इसने शहर के जो पर्यावरणीय जो कारक होते हैं उसको उसका क्षरण किया यानी कि पर्यावरण को खत्म किया, जिससे कि एक पर, जो पारिस्थितिक असंतुलन होता है वो बढ़ गया है यानी कि इकोलॉजिकल इम्बैलेंस हो गया है। पेड़ों की ज़्यादा से ज़्यादा कटाई हुई, जो अनियमित औद्योगिक गतिविधियां थी, वनों की कटाई शुरू होगी, प्रदूषण और संसाधनों की कमी होने लगी। इसकी वजह से जो सतत विकास हुआ था, सार्वजनिक स्वास्थ्य पर काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ा था और बहुत ज़्यादा चुनौतियां यहाँ पे पैदा हो गई थी। अब निष्कर्ष में आप लिख सकते हैं कि उन्नीस सौ इक्यानवे यानी कि 1991 में भारत में जो शुरू की गई आर्थिक उदारीकरण की जो नीति थी उसके कुछ सकारात्मक और नकारात्मक दोनों परिणाम थे, दोनों पहलू थे। जबकि आर्थिक विकास, जबकि इसने जो है आर्थिक विकास को प्रोत्साहित किया, दक्षता को यानी कि हमारी एबिलिटीज को बढ़ाया, जो कॉम्पिटेंसी है उसको बढ़ाया यानी कि प्रतिस्पर्धा को बढ़ाया, लेकिन इसके साथ में इसने असमानताओं, क्षेत्रीय असमानताओं और पर्यावरण का जो क्षरण है वो भी किया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो लोकनीति निर्माण में सरकारी और गैर सरकारी संस्थान यानी कि एनजीओज की एक महत्वपूर्ण भूमिका होती है, तो हमें इसको जस्टिफाई करना है। ठीक है, तो जो सरकारी और गैर सरकारी संस्थान होते हैं दोनों एजेंसीज नीति निर्माण प्रक्रियाओं में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। जैसे ये दोनों नीति निर्माण को एक दृष्टिकोण देती हैं, विशेषज्ञता देती हैं, ठीक है, यानी कि स्पेशलाइजेशन देती हैं और जो संसाधन होते हैं उनमें अपना योगदान देती हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सरकारी संस्थानों के बारे में, जो गवर्नमेंट के जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं वो नीति निर्माण या पॉलिसी मेकिंग में किस तरह से हेल्प करते हैं। तो नीति निर्माण में हम जानते हैं कि जो सरकारी एजेंसीज होती हैं कार्यकारी शाखाओं के भीतर, ठीक है, जितनी भी सामाजिक चुनौतियां आती हैं, जो विधायी जनादेश होता है, राजनीतिक प्राथमिकताएं होती हैं, उनके जवाब में नीतियों का निर्माण करती हैं, उनके तैयारी करने के लिए जिम्मेदार होती हैं। हमें पता है समाज में जितनी भी जितनी भी समस्याएं आती हैं उनका निर्माण करने के लिए सरकारी एजेंसीज होती हैं, वो नीति का निर्माण करती हैं। फिर उसके बाद हम बात करते हैं नियामक निरीक्षण, यानी कि जो भी नीति बनाई जाती है, जो भी नियम कायदे कानून बनते हैं, उनका निरीक्षण ये सरकारी संस्थाओं के द्वारा किया जाता है। तो जो सरकारी एजेंसियों को कानूनों कानूनों मानकों और सार्वजनिक हित के हितों के उद्देश्यों का अनुपालन सुनिश्चित करने के लिए उद्योगों, बाजारों को नियमित करने का काम सौंपा जाता है। ठीक है, यानी कि उद्योगों से संबंधित, बाजार से संबंधित जितने भी नियमित कायदे कानून होते हैं उनका निरीक्षण करने का काम सरकारी संस्थाओं के द्वारा किया जाता है। फिर नीतियों को उसका कार्यान्वयन और उसका प्रवर्तन यानी कि उसको लागू करने का काम सरकारी संस्थान करते हैं। नीतियों को लागू करने के लिए जिम्मेदार होती है सरकारी संस्थान। ठीक है, समन्वय जो अलग अलग सरकारी संस्थान होते हैं अन्य सरकारी संस्थानों के बीच में आपस में समन्वय यानी कि कोऑर्डिनेशन करने के लिए, संसाधनों का आवंटन करने के लिए अलग अलग जो मंत्रालय होते हैं उनके बीच में संसाधन किस तरह से आवंटित किए जाएं उन पर फोकस करती है, कार्यक्रमों का प्रबंधन करती है और जो नीतिगत उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए ये इसमें अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। अंतर एजेंसी समन्वय यानी कि जो कोऑर्डिनेशन होता है अलग अलग एजेंसी के बीच में वो सरकारी संस्थान करते हैं। इसमें जो सरकारी एजेंसियां होती हैं जटिल नीतिगत चुनौतियों का समाधान करने के लिए सरकार के विभिन्न स्तरों पर, सरकार के तीन स्तर होते हैं, एक केंद्रीय स्तर जिसको हम संघीय स्तर भी बोलते हैं, राज्य और जो हमारी स्थानीय सरकार होती है उनके स्तरों पर सभी में अपना ये सहयोग देती हैं सरकारी एजेंसियां जितनी भी होती हैं। फिर जो डेटा संग्रह और विश्लेषण करने का काम होता है वो सरकारी संस्थाओं के द्वारा किया जाता है। जो सरकारी एजेंसियां होती हैं नीति निर्माण को सूचित करने के लिए, कार्यक्रम की प्रभावी प्रभावशीलता का पता करने के लिए, उसका मूल्यांकन करने के लिए, से जनसंख्या से जो हमारी जो जनसंख्या होती है उस उसके जितने भी समूह होते हैं, ठीक है, उनके उनसे संबंधित जितना भी डेटा होता है उनको इकट्ठा करने का काम और उनको विश्लेषण करने का काम सरकारी संस्थाओं के द्वारा किया जाता है। अब हम बात करते हैं जो गैर सरकारी संस्थान होते हैं किस तरह से इसमें हेल्प करते हैं नीति निर्माण में। सबसे पहले वो वकालत करते हैं और पैरवी करते हैं समाज का जो पिछड़ा वर्ग होता है उसके लिए। तो जो एनजीओ होते हैं विशेष नीतिगत बदलावों की वकालत करते हैं, वंचित समूह को हितों का प्रतिनिधित्व करते हैं, जनता की राय रखते हैं और निर्माणों को प्रभावित करते हैं। ठीक है, इसमें अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ये क्या काम करते हैं, जमीनी स्तर पर लामबंदी करते हैं यानी कि नेताओं को घेरते हैं, घेरने का काम करते हैं, अपनी मांगों को रखते हैं। मीडिया अभियानों के माध्यम से गैर सरकारी संस्थान सामाजिक मुद्दों को के बारे में जागरूकता फैलाते हैं। एनजीओ वगैरह जो होते हैं वो सोशल इश्यूज होते हैं उनके बारे में अपनी राय रखते हैं।
फिर अनुसंधान और विशेषज्ञता ये लेके आते हैं। एनजीओ होते हैं, नीतिगत बहसों में मूल्यवान अनुसंधान करते हैं, यानी कि रिसर्च करते हैं किसी समस्या के बारे में, विश्लेषण और विशेषज्ञता का योगदान करते हैं, साक्ष्य आधारित सिफारिशें करते हैं। समाज में ये ये समस्या है, इसका ये समाधान हो सकता है, ठीक है, सो सिफारिशें करते हैं और ये ये जो समस्याएँ होती हैं उनको इस तरह से इन विकल्पों के माध्यम से इनका समाधान किया जा सकता है। सरकार को सिफारिश करने का काम करते हैं, जो दृष्टिकोण होता है उसको प्रदान करते हैं और जटिल समस्याएँ होती हैं उनका समाधान देते हैं सरकारी संस्थानों को, तब जाके नीति का निर्माण हो पाता है। उसके बाद ये लोग जो होते हैं सेवा प्रदान करते हैं, जो कई गैर सरकारी संगठन होते हैं यानी कि एनजीओज होते हैं, स्वास्थ्य सेवा, शिक्षा, सार्वजनिक कल, सामाजिक कल्याण, मानवीय सहायता जैसे कामों में समुदायों को सीधे सीधे सेवाएँ और कार्यक्रम प्रदान करते हैं। आपने देखा होगा कई सारे एनजीओज कोरोना के टाइम पे उन्होंने राशन डिलीवर किया था अलग अलग एरिया में जाकर, ठीक है। तो इस तरह से ये होता है। और कई एनजीओज होते हैं वो स्वास्थ्य के क्षेत्र में स्वास्थ्य सेवा प्रदान करते हैं, कई शिविर लगाते हैं जहाँ पर फुल बॉडी चेकअप वगैरह होता है, तो ये सारी की सारी इस चीज़ के अंदर आ जाएगा। निगरानी और जवाबदेही तय करते हैं। एनजीओज होते हैं निगरानीकर्ता के रूप में काम करते हैं। ये सुनिश्चित करते हैं कि पारदर्शिता हो नीति निर्माण प्रक्रिया में, जो नीति निर्माता होते हैं उन उनकी जवाबदेही होनी चाहिए जनता के प्रति, लोकतांत्रिक सिद्धांतों का पालन करना चाहिए और सरकारी कार्यों नीतियों को ये इसकी निगरानी करते हैं। ये क्षमता निर्माण और जो वकालत होती है उसका प्रशिक्षण यानी कि उसको ट्रेनिंग देने का काम करते हैं। जो गैर सरकारी संस्थान होते हैं यानी कि एनजीओज होते हैं उस क्षमता निर्माण गतिविधियों में यानी कि जो हमारी एबिलिटीज़ होती है उनको बनाने में काम करते हैं, उसमें शामिल होते हैं। जमीनी स्तर के जो संगठन होते हैं, कुछ लोकल जो ग्रुप होते हैं उनको उनको ये ट्रेनिंग देते हैं, कार्यकर्ताओं को ट्रेनिंग देते हैं, जो सामुदायिक नेता होते हैं, लोकल लीडर्स होते हैं उनको देते हैं और उनमें वकालत कौशल करने की जो क्षमता होती है उसका विकास करते हैं। साथ ही साथ ये ट्रेनिंग देते हैं कि किस तरह से जो नागरिक सहभागिता तकनीकें होती हैं, हम किस तरह से नागरिकों को अपने कार्यक्रमों में, नीति निर्माण की प्रक्रिया में उनको जागरूक करके हम उसमें सहभागी हो सकते हैं, इस चीज़ की ये ट्रेनिंग देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, नीति निर्माण में सामाजिक आंदोलन जो सोशल मूवमेंट्स होते हैं उनके महत्व की विवेचना कीजिए। ठीक है, सामाजिक आंदोलन जो होते हैं वो किस तरह से अपनी महत्वपूर्ण भूमिका को निभाते हैं, किस तरह से उन पर दबाव डालते हैं, किस तरह से जो विचारधारा होती है उसको परिवर्तित करने का काम करते हैं। तो हम इसकी जो डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन होती है उसमें नहीं जाएँगे, हम सिर्फ इसके जो मेन पॉइंट्स होते हैं, बुलेट पॉइंट्स होते हैं, उनको देखेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले ये वकालत और दबाव बनाने का काम करते हैं। सांस्कृतिक और, और जो मानक जो होते हैं, नियम होते हैं, उनमें बदलाव लाते हैं। किस तरह से ये एजेंडा सेटिंग करते हैं, इन चीज़ों को देखेंगे। और जनमत और जो जन समर्थन होता है उसको इकट्ठा करते हैं। किस तरह से जो नीतियां होती हैं उसमें नवाचार यानी कि इनोवेशन लेके आते हैं और ये किस तरह से जो नीति निर्माता होते हैं उनकी जवाबदेही को सुनिश्चित करते हैं।
और जो नीति निर्माण में जितनी भी कानूनी और न्यायिक प्रक्रिया होती है उसको वो उस पर किस तरह से ये लोग प्रभाव छोड़ते हैं उस चीज़ को हम देखेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं वकालत और दबाव के बारे में। तो जो सामाजिक आंदोलन होते हैं, विरोध, याचिका और पैरवी जैसे कुछ तरीके होते हैं, उससे नीति निर्माताओं पर दबाव डालते हैं। ये जो दबाव होता है नीति निर्माताओं को विशिष्ट मुद्दों पर, कुछ स्पेसिफिक मेन मुद्दे होते हैं, उन पर नीतियां बनाते बनाते समय आंदोलन के दृष्टिकोण पर विचार करने के लिए मजबूर कर देते हैं। अब हम बात करते हैं जो किसान आंदोलन हुए थे, हम उसको देख सकते हैं किस तरह से उसने जो तीनों कृषि कानून थे उसको वापस करवाने का काम किया, उसने जन समर्थन इकट्ठा किया उस आंदोलन ने, ठीक है, वकालत की, पैरवी की, सरकार पर दबाव बनाया और सरकार ने उन कानूनों को वापस ले लिया था। फिर ये सांस्कृतिक परिवर्तन में भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। समाज में जितनी भी प्रथाएं चलती आ रही होती हैं उनमें कुछ ना कुछ परिवर्तन लेके आते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल के लिए अगर हम बात करते हैं, आपने एक केस के बारे में सुना होगा, सबरीमाला केस के बारे में, जहां पर महिलाओं को प्रवेश नहीं दिया जाता था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इस पर फैसला सुनाते हुए वहां पर महिलाओं के का जो प्रवेश होता है उसको वैध कर दिया था, उसको वैलिड कर दिया था। ठीक है, तो इसकी वजह से जो हिंदू समाज है उसमें एक सांस्कृतिक परिवर्तन आया था कि उस मंदिर में महिलाएं भी जा सकती हैं। ठीक है, तो जो सामाजिक आंदोलन होते हैं एक व्यापक सांस्कृतिक परिवर्तनों में भी अपना सहयोग देते हैं जो नीति निर्माण को प्रभावित करते हैं। उसके बाद किस तरह से ये लोग एजेंडा सेटिंग में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, तो जो सामाजिक आंदोलन होते हैं वो उपेक्षित मुद्दों पर, यानी कि जिस पर कभी किसी ने बात नहीं की, उसको समा, सामाजिक चर्चा या सार्वजनिक चर्चा में सबसे आगे लेके आने का काम करते हैं। इन मुद्दों के बारे में जागरूकता बढ़ाकर, जन समर्थन जुटाकर, नीति निर्माण नीति निर्माताओं को राजनीतिक एजेंडे में शामिल करने के लिए ये लोग मजबूत कर मजबूर कर देते हैं, उसको विवश कर देते हैं। फिर जन समर्थन और जनमत किस तरह से ये लोग हासिल करते हैं, तो इनके अंदर इतनी शक्ति होती है कि ये जनमत को आकार दे सकें, अपने उद्देश्यों को व्यापक समर्थ अपने उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए व्यापक जन समर्थन प्राप्त कर सकें। ठीक है, तो इनके अंदर ये कैपेबिलिटी होती है, ये पावर होती है, क्योंकि ये हमेशा जागरूकता और ये जो कनेक्टिविटी होती है लोकल लेवल पर, ये इनकी काफ़ी ज़्यादा होती है, इसकी वजह से ये जन समर्थन काफ़ी अच्छे तरीके से ले सकते हैं। नीति निर्माण जो होता है जनता की भावनाओं के प्रति उत्तरदायी होते हैं। जो नीति निर्माता होते हैं जितने भी, वो जनता की भावना के प्रति उत्तरदायी होते हैं, क्योंकि जो सबसे लास्ट में जो नीति होती है वो सिर्फ और सिर्फ जनता को प्रभावित होगी, और जनता की ये आशा होती है सभी निर्माताओं से, नीति निर्माताओं से कि हमारे लिए भी हमारे जो हित होते हैं, हमारे इंटरेस्ट होते हैं, उनके लिए भी कुछ ना कुछ किया जाना चाहिए। तो इसीलिए जो नीति निर्माता होते हैं जनता की भावनाओं के प्रति काफ़ी ज़्यादा जिम्मेदार होते हैं, जवाबदेह होते हैं, उत्तरदायी होते हैं। फिर किस तरह से नीतियों में नवाचार आता है, जो सामाजिक आंदोलन होते हैं उन सामाजिक समस्याओं के लिए नवीन साधन प्रस्तुत करते हैं जिन पर पहले नीति निर्माताओं ने विचार नहीं किया था। ये जो समाधान होते हैं नीतिगत बहसों को प्रभावित करने का काम करते हैं और नई नीतियों के विकल्पों या जो मौजूदा नीतियां होती हैं उसमें संशोधन करने का काम करते हैं। ठीक है, उसके बाद किस तरह से ये जवाबदेही को सुनिश्चित करते हैं उसको देखते हैं एक बार। तो जो सामाजिक आंदोलन होते हैं नीति निर्माताओं को उनके कार्यों और निर्णयों के लिए जवाबदेही बनाते हैं, यानी कि अकाउंटेबल बनाते हैं। उनकी जनता के प्रति कुछ जवाबदेही होती है, जनता के प्रति कुछ उत्तरदायी होते हैं, जनता के प्रति कुछ काम होते हैं, उनको बनाते हैं ये। और आंदोलन, जो सामाजिक आंदोलन है वो ये सुनिश्चित करता है कि जो नीतियां हैं उन समुदायों के हितों और ज़रूरतों को प्रतिबिंबित करे जिनका कि वो लोग प्रतिनिधित्व करते हैं। जैसे किसान आंदोलन हुआ था तो किसानों का प्रतिनिधित्व करने के लिए एक संगठन बनाए, कुछ संगठन बनाए गए थे और उन्होंने ये सुनिश्चित किया था कि हम, हमारा जो काम है वो है समा, जो किसान होते हैं उनका प्रतिनिधित्व करना। तो एटलीस्ट कम से कम हम जो है अपने किसान भाइयों के लिए कुछ ना कुछ अच्छा कर सकें और उनके हितों में कुछ ना कुछ काम कर सकें। उसके बाद किस तरह से कानूनी और न्यायिक न्यायिक प्रभाव छोड़ते हैं। जो सामाजिक आंदोलन होते हैं कभी कभी अपने लक्ष्यों को बढ़ाने के लिए कानूनी चुनौतियों का सामना करते हैं, कानूनी वकालत उसमें शामिल होते हैं। इसके परिणाम में हमें कुछ ऐसे ऐतिहासिक फैसला, फैसले देखने को मिलते हैं जो आगे जाकर जितने भी नीतिगत जो परिणाम होते हैं उनको बदलते हैं, उनको आकार देने का काम करते हैं और कानूनी मिसाल बन जाते हैं। जैसे अगर हम बात करते हैं जो केशवानंद भारती केस है और बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जो आज के टाइम पे भी जब हम, जब जो सरकार है वो नीति का निर्माण करती है तो उन चीज़ों को देखती है और उनके दायरे के बाहर जाकर कोई काम नहीं करती है।